Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू मटर मसाला की ब्रेड टोस्ट की रेसिपी, बहुत ही टेस्टी। इसमें हम जो आलू का मसाला बनाएंगे बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही डिलीशियस लगता है। इस तरह से ये सैंडविच बना कर खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं टेस्टी से सैंडविच की रेसिपी। मटर आलू मसाला टोस्ट बनाने के लिए हम लेंगे एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच ऑयल और इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा और इसी के साथ डालेंगे थोड़ी सी राई, आधा चम्मच के बराबर सरसों के दाने जो होते हैं वो मैंने इसमें ऐड किए हैं। और साथ ही मैं इसमें डालूंगी ये थोड़ी सी हींग, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे। और ये तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्चें हैं वो मैं ऐड करूँगी। और इसी के साथ मैंने ये तीन प्याज हैं जिनको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो थोड़ा सा लंबा लंबा भी इनको काट सकते हैं, लेकिन मैंने बारीक चॉप किया है और ज़्यादा बारीक भी नहीं किया किया। और इनको बिल्कुल हल्का सा सॉफ्ट करेंगे, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना हमने, बिल्कुल इसको थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हो जाए प्याज, बस इतना ही भूनना है। और प्याज के साथ ही हम इसमें डालेंगे बिल्कुल क्रश की हुई ये हरी मटर। मैंने इनको थोड़ा सा क्रश कर लिया है ताकि ये अच्छे से पक जाए, जल्दी से पक जाए। और मसाले में से जैसे साबुत होंगी तो निकल निकल के जाएंगी, लेकिन इस तरह से क्रश करने के बाद ये मसाले में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगी, सेट हो जाएंगी और ये अलग से बिखर के नहीं आएंगी। तो थोड़ी सी देर हम इसको प्याज के साथ भून लेंगे। थोड़ा सा नमक डाल देते हैं ताकि जो मटर है जो अच्छे से पक जाए, थोड़ा सा जो कच्चापन होता है मटर का उसको थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो जल्दी से हो जाएंगे नमक डालने से। तो नमक हम इसी स्टेज पर डाल देते हैं, नमक बाद में हम नहीं ऐड करेंगे। तो इसको भून लेते हैं। तो ये देखिए दो तीन मिनट मैंने मटर को जो है प्याज के साथ अच्छी तरह से भून लिया है और मटर जो है अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अगर आप फ्रोज़न मटर ले रहे हैं तो वो भी इसी स्टेज पर डाल दो, बस उसको थोड़ा सा ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं होती। तो देखिए मटर जो है अच्छे से पक गई है बिल्कुल बढ़िया से। तो अब हम इसमें डाल देते हैं मसाले, सूखे मसाले। तो स्वाद अनुसार डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा स्पाइसी सा मसाला अच्छा लगता है, गरम मसाला, और इसी के साथ जाएगी थोड़ी सी हल्दी, साथ में डालेंगे हम अमचूर पाउडर। अमचूर का खट्टापन बहुत ही बढ़िया फ्लेवर लेकर आएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। साथ ही मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच भर के धनिया पाउडर। और तीखापन आप वैसे अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, हम थोड़ा सा स्पाइसी खाते थे इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। तो बस गरम मसाला वगैरह डाल के अच्छी तरह से इसको मसाले को हम भून लेते हैं। तो बिल्कुल हल्का सा पानी डाल देंगे ताकि मसाला जो है अच्छे से भुन जाए, बिल्कुल थोड़ा सा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना। और इसको अच्छी तरह से मसाले को हम भून लेंगे। ये मसाला जो आलू का बनता है इतना टेस्टी और इतना डिलीशियस होता है ना, आप ऐसे ही चम्मच भर भर के ना खाली मसाला मसाला ही खा जाओगे, इतना टेस्टी ये मसाला बनता है। तो इस तरह से आलू को हम तोड़ के इसमें डाल देंगे और बाद में चम्मच से इसको थोड़ा सा मैश कर लेंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा बारीक भी इसको मैश कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से डाल रही हूँ मैं तोड़ तोड़ के, गर्म है तो आसानी से मैश हो जाएंगे। तो आप चम्मच की सहायता से इस तरह से मैश करते हुए इसको आलू को थोड़ा सा बारीक कर लेंगे हम और मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। और हमारा ये टेस्टी सा मसाला बनकर तैयार हो गया। देखा कितनी जल्दी हमारा मसाला बनकर तैयार हुआ है और बहुत ही टेस्टी सा मसाला बनता है। तो ये देखिए चम्मच से इस तरह से थोड़े से जो बड़े बड़े पीसेस हैं आलू के, उसको अच्छी तरह से मैश कर देंगे हम, मिक्स कर देंगे इसके अंदर, ताकि जो मसाला है जो सारे आलू पे अच्छी तरह से लग जाए। और ये लीजिए सारे आलू जो हैं अच्छी तरह से मैश हो गए हैं और मसाला भी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। आलू मसाला हमारा बनकर तैयार हो गया है और अब इसमें डाल देंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ और स्वाद को दुगना कर देगा जो हमारे आलू मसाले का। और हरा धनिया तो किसी भी रेसिपी में डाल दो स्वाद ही बढ़ाता है। मेरी हर रेसिपी में हरा धनिया ज़रूर होता है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है हरे धनिया का टेस्ट, चाहे कितना भी महंगा हो चाहे थोड़ा डालूँ, लेकिन हरा धनिया ज़रूर डालती हूँ मैं अपनी हर एक रेसिपी में। तो ये देखिए डिलीशियस हमारा आलू मसाला बनकर तैयार हो गया है। और अब हम ले लेते हैं चार पांच ब्रेड, जितनी भी आपको बनाने हैं टोस्ट उतना ब्रेड आप ले लीजिए। तो इस तरह से आप अरेंज कर लेंगे। आप चाहे तो इसके ऊपर चटनी या सॉस वगैरह लगा सकते हैं, लेकिन मेरे बेटे को अलग से सॉस खाना पसंद है तो इसीलिए मैं इसमें ऐसे ही आलू को स्टफ़ करूँगी, चारों तरफ से अच्छी तरह से इसको फैला देंगे मसाले को। आप ब्रेड में लगाने से पहले ये मसाला ऐसे ही चम्मच से टेस्ट करेंगे ना, नमक मिर्च टेस्ट करने के लिए आप इस मसाले को मुंह में डालेंगे तो ऐसा मन करेगा कि आप बस मसाला ही उठा उठा के खाते जाओ, इतना टेस्टी ये मसाला लगता है। मुझे तो बड़ा अच्छा लगता है भाई, मैं तो तकरीबन यही करती हूँ कि मसाला चखने के चक्कर में आधा आलू का मसाला तो मेरा वैसे ही ख़त्म हो जाता है टेस्ट करने के चक्कर में ही। <laughs> इतना टेस्टी मुझे ये मसाला लगता है। तो बस सारी ब्रेड्स को इस तरह से फिल कर लेते हैं और थोड़ा सा प्रेस कर देते हैं ब्रेड को। और इस तरह से ग्रिल सैंडविच है मेरे पास, इस तरह से मैं इसमें थोड़ा सा बटर स्प्रेड कर दूंगी अच्छी तरह से। बटर लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वैसे आप चाहें तो देसी घी भी लगा सकते हैं। और इसके ऊपर अपनी ब्रेड को हम अरेंज कर देंगे और ऊपर से भी इसके ऊपर हम चम्मच से थोड़ा सा बटर लगा देंगे। घी या बटर से इस तरह से लगा हो ना तो ज़्यादा अच्छे जो है टोस्ट हमारे बनकर तैयार होते हैं। दूसरे ब्रेड पर भी इसी तरह से अरेंज कर देते हैं, लगा देते हैं बटर को अच्छी तरह से चारों तरफ। और बस इसको अब हम अच्छी तरह से सेक लेते हैं बंद करके। तो ये लीजिए जी हमारे करारे करारे से मसाले वाले टोस्ट बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ग्रिल आया है इसके ऊपर। तो बस इसी तरह से हम बाकी के सारे जो टोस्ट हैं हमारे तैयार कर लेंगे। और अब इसको थोड़ा सा बीच में से कट कर लेंगे ट्रायंगल शेप में। इस तरह से सभी को तैयार कर लेंगे काट के।
तो ये देखिए, हमारा मसाले वाला आलू मसाला टोस्ट बनकर तैयार हो गया है और फटाफट से गर्मा गर्म चाय के साथ, कॉफ़ी के साथ, दूध के साथ जैसे आप चाहें वैसे इंजॉय कीजिए इसको और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो इस तरह से आप ये सैंडविच बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएंगे। मैंने इसको कॉफ़ी के साथ पसंद जो है सर्व किया है और आप चाहें तो इसको चाय के साथ या दूध के साथ किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी मसाला टोस्ट की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watching, bye and take care. सुबह शाम की भूख को मिटाएं और झटपट से बनाएं ये टेस्टी से आलू मसाला टोस्ट।